नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका GoodMorningIndia में। बंगाल की 30 विधानसभा सीटों पर पहले चरण में मतदान जारी है। गृह मंत्री अमित शाह ने मतदाताओं से बंगाल के गौरव को फिर से स्थापित करने के लिए अधिक से अधिक संख्या में निडर होकर मतदान करने की अपील की है। अमित शाह ने कहा है कि आपका एक वोट सुभाष चंद्र बोस, गुरुदेव टैगोर और श्यामा प्रसाद मुखर्जी जैसे महापुरुषों की कल्पना के बंगाल की रचना को साकार करेगा। बंगाल में पहले चरण की सीटों के लिए जारी मतदान के दौरान कोविड गाइडलाइंस का पालन हो रहा है। लोग मास्क लगाकर वोट देने पहुंच रहे हैं। सोशल डिस्टेंसिंग का भी खासा ध्यान रखा जा रहा है। इस बार कड़ी सुरक्षा में शाम छह बजे तक मतदान होगा। चुनाव आयोग ने केंद्रीय सुरक्षा बलों की करीब 730 कंपनियां तैनात की हैं। प्रत्येक कंपनी में 100 जवान हैं। इसके साथ ही बंगाल पुलिस के भी 22,000 से ज्यादा पुलिसकर्मियों को सुरक्षा में तैनात किया गया है। बंगाल चुनाव के पहले चरण में जिन 30 सीटों पर चुनाव हो रहे हैं, वहां एक सौ इक्यानवे उम्मीदवार अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। तिहत्तर लाख से अधिक मतदाता एक सौ इक्यानवे उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला ईवीएम में कैद कर रहे हैं। इन 30 में अधिकतर सीटें नक्सल बेल्ट जंगल महल रीजन में है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस समय बांग्लादेश में हैं, तो वो दो दिन की बांग्लादेश यात्रा के लिए 26 मार्च को पड़ोसी मुल्क पहुंचे थे। उन्होंने वहां से ट्वीट कर लोगों से भारी से भारी संख्या में मतदान करने की अपील की है। पीएम मोदी ने बंगाल और असम के लोगों से वोट करने की अपील करते हुए ट्वीट किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को बांग्लादेश के दो दिवसीय दौरे पर पहुंचे। आज पीएम मोदी का बांग्लादेश में दूसरा और अंतिम दिन है। पहला दिन कूटनीतिक लिहाज से अहम था, जबकि आज का दिन राजनीतिक संदेश भरा रहने वाला है। पश्चिम बंगाल में जब लोग 30 विधानसभा सीटों के लिए मतदान कर रहे होंगे तो पीएम मोदी इस दौरान बांग्लादेश में मंदिरों में दर्शन कर रहे होंगे। पीएम मोदी सबसे पहले जोरेश्वरी काली मंदिर पहुंचेंगे। यही नहीं, पीएम मोदी आज ओराकांडी के मतुआ समुदाय के मंदिर भी जाएंगे। ओराकांडी वही जगह है जहां मतुआ समुदाय के संस्थापक हरीश चंद्र ठाकुर का जन्म हुआ था। मतुआ समुदाय बंगाल चुनाव में वोटों के लिहाज से काफी मायने रखता है। शनिवार यानी कि आज पीएम मोदी गोपालगंज में शेख मुजीबुर रहमान की कब्र पर जाएंगे। वो ऐसा करने वाले पहले भारतीय नेता होंगे। मोदी बंगबंधु बापू म्यूजियम का उद्घाटन करेंगे। पीएम मोदी बांग्लादेश के पीएम शेख हसीना के साथ बातचीत भी करेंगे। इस दौरान दोनों के बीच कई समझौतों पर हस्ताक्षर किए जाएंगे। बांग्लादेश के विदेश मंत्री अब्दुल मोमिन ने पीएम मोदी के दौरे से पहले कहा था कि दोनों देशों के बीच कम से कम पांच करार पर हस्ताक्षर होने की उम्मीद है। इसके अलावा कई प्रोजेक्ट्स का भी वर्चुअल उद्घाटन किया जाएगा। शनिवार की शाम दिल्ली वापस लौटने से पहले पीएम मोदी बांग्लादेश के राष्ट्रपति अब्दुल हमीद से मुलाकात करेंगे। पीएम मोदी का कार्यक्रम जो है आज का वो कुछ इस तरह है। जोरेश्वरी काली मंदिर पहुंचेंगे पीएम मोदी, उसके बाद बंगबंधु की कब्रगाह पर माल्यार्पण करेंगे। इसके अलावा ओराकांडी में कम्युनिटी रिसेप्शन करेंगे। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री से मुलाकात होगी, राजनयिक स्तर की बातचीत होगी, समझौतों पर करार होगा, उद्घाटन होगा। बांग्लादेश के राष्ट्रपति से मुलाकात करने के बाद दिल्ली वापसी के लिए प्लेन में सवार होंगे। वहीं दिल्ली पहुंचेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
महाराष्ट्र में इस वक्त कोरोना के कारण सबसे बुरे हालात हैं। राज्य में पिछले तीन दिन में एक लाख से ज्यादा केस सामने आ चुके हैं। शुक्रवार को राज्य में छत्तीस हजार से अधिक मामले दर्ज किए गए, जबकि उससे पहले भी तीन दिन लगातार तीस हजार से अधिक मामले दर्ज किए गए थे। इन हालातों को देखते हुए सीएम उद्धव ठाकरे ने पूरे राज्य में नाइट कर्फ्यू लगाने का ऐलान कर दिया है। दरअसल सीएम उद्धव ठाकरे ने कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए महाराष्ट्र में नाइट कर्फ्यू का ऐलान किया। रविवार यानी कि 28 मार्च से नाइट कर्फ्यू लागू होगा। नाइट कर्फ्यू के दौरान महाराष्ट्र में मॉल रात आठ बजे से सुबह सात बजे तक बंद रहेंगे। महाराष्ट्र सरकार की नई गाइडलाइंस के मुताबिक मॉल, मार्केट, सिनेमा हॉल को अभी पचास फीसदी क्षमता के साथ ही काम करना होगा। किसी भी शादी समारोह में पचास लोगों से अधिक लोग नहीं आ सकते। अंतिम संस्कार में भी सिर्फ बीस लोगों के शामिल होने की इजाजत है। उधर अस्पतालों में एक बार फिर से कोरोना मरीजों के लिए बेड रिजर्व किए जा रहे हैं। महाराष्ट्र सरकार ने प्राइवेट अस्पतालों से भी पचास फीसदी बेड रिजर्व रखने को कहा है। राज्य के लोगों को होली पर ध्यान रखना होगा कि कहीं भी कोई भी भीड़ न लगाए। मुंबई में अब किसी भी मॉल में एंट्री के लिए एंटीजन टेस्ट कराना जरूरी होगा। राज्य सरकार की ओर से कहा गया है कि अगर कोरोना के आंकड़े बढ़ते हैं तो सख्त लॉकडाउन लागू किया जा सकता है। हालांकि इस पर अगले शुक्रवार को फैसला लिया जाएगा। गौरतलब है कि देश में इस वक्त जितने भी केस आ रहे हैं उनमें से साठ फीसदी से ज्यादा महाराष्ट्र से ही आ रहे हैं, जिसके चलते महाराष्ट्र में अभी से ही करीब आधा दर्जन से अधिक जिलों में लॉकडाउन, नाइट कर्फ्यू जैसी पाबंदियों को लगाया गया है। हालांकि अब पूरे राज्य में नाइट कर्फ्यू का ऐलान कर दिया गया है। सीएम उद्धव ठाकरे ने कहा है कि कोरोना का खतरा अभी खत्म नहीं हुआ है, बल्कि और बढ़ गया है। ऐसे में अब सख्त कदम उठाना अनिवार्य हो गया है। जिले के डीएम स्थिति के आधार पर लॉकडाउन भी लगा सकते हैं। GoodMorningIndia खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Newz World India.